दोस्तों JKssb ने कल रात यानी 25 नवंबर की रात को जूनियर असिस्टेंट, स्टोर कीपर या अटेंडेंट की वो जो नोटिफिकेशन थी, वो जो सिलेक्शन लिस्ट थी, प्रोविजन सिलेक्शन लिस्ट, वो आउट कर दी है। उसमें किस तरह का प्रोसेस, क्या आगे का क्या रहेगा, कैसे वो किस किस का नाम है, क्या है, वो सारी आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं हम। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि पहली बार अगर आप चैनल पर आए तो चैनल को Subscribe कर दिए। चैनल को Subscribe करने के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे सोशल मीडियाज़ के लिंक्स मिल जाएंगे। आप हमारे रेस्पेक्टिव सोशल मीडियाज़ को ज्वाइन कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। और और इतना ही नहीं बल्कि वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ही आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पे आपको बहुत सारा स्टडी मटेरियल, बहुत सारी पीडीएफ्स और जॉब अपडेट्स मिलेंगी जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी और सबसे पहले आपको यहाँ पे अपडेट मिलता रहेगा। यहाँ पे दोस्तों हमने एक एमसीक्यू सीरीज़ करी स्टार्ट करी है, इन्वायरमेंट, एक इन्वायरमेंट जैसे कि modern Indian history, polity, environment, geography. तो यहाँ पे देखिए मैंने जैसे कल हमने एक लेक्चर अपलोड किया था फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया, ठीक है। फिजियोग्राफी ऑफ इंडिया पे हम एक एक क्वेश्चन को उसका कॉन्सेप्ट समझाने के साथ साथ पूरे उसके चारों ऑप्शंस एलिमिनेट करके पूरा आपको समझाते हैं। तो भाई ये ज़रा भी आप मिस ना करें, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको आ, वो टाइटल मिल जाएगा, वो आ, सारी वीडियोस मिल जाएंगी उन MCQs की। तो बढ़ते हैं आगे अपनी वीडियो में और बात करते हैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों provisional selection list of candidates for the post of junior assistant cum cashier, clerk, store attendant, ठीक है, कैडरेक्स। तो ये है वेरियस डिपार्टमेंट जो 2020 के थे कुछ और 2021 के थे, ठीक है। अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों, यहाँ पे आ, बात की जाए तो thirty nine in number, twenty two departments, ठीक है, बाईस डिपार्टमेंट और दो सौ दस आइटम्स थी जिनमें एक हज़ार पाँच सौ चौंतीस पोस्टें थी, पंद्रह सौ चौंतीस पोस्टें दोस्तों। तो इसमें बताया गया था कि ग्रेजुएशन होनी चाहिए और थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट इस तरह की स्पीड होनी चाहिए, या उनकी ग्रेजुएशन जो है वो डिफेंस फोर्सेस या किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे नीचे चलते हैं और उसके बाद हम बात करते हैं। देखिए ओपन मेरिट की सात सौ अस्सी पोस्टें थी, बाकी कैटेगरीज़ की मिला के पंद्रह सौ चौंतीस पोस्टें थी दोस्तों, ठीक है। तो चलते हैं आगे बढ़ते हैं। देखिए एनेक्शर ए में अगर हम बात करें दोस्तों तो एनेक्शर ए में आपकी जितनी भी मतलब पोस्टें थी डिपार्टमेंट वाइज वो दे दी हैं। देखिए यहाँ पे डिपार्टमेंट वाइज और कैटेगरी वाइज दी दे दी हैं। यहाँ पे देखिए फाइनेंस है, ट्राइबल अफेयर्स है, इलेक्शन है, पच्चीस पोस्ट है इस तरह से, फाइनेंस उस तरह से, या इसके अलावा पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट पीडब्ल्यूडी, या इसी तरह से हमारी हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट अलग अलग कार्डर्स की, जैसे यूटी कार्डर है, जम्मू डिविजनल कार्डर है, या कश्मीर डिवीज़न है, इस तरह से रेवेन्यू है, कोऑपरेटिव है। तो ये बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के ये एनेक्शर ए में नोटिफिकेशन जो मैं दिया था। अगर मैं बात करूं एनेक्शर बी में तो यहाँ पे है बच्चों की सिलेक्शन लिस्ट, यहाँ के बच्चों का सिलेक्शन लिस्ट में नाम। अब यहाँ पे अगर आप देखें सबसे पहले ये कैंडिडेट हैं Pankaj Kumar, Kewal Singh, A L C I B है इनकी कैटेगरी और इनका मार्क्स जो है वो 89.19 है। यूटी कार्डर इनको अलॉट हुआ है। जीएडी मतलब डिपार्टमेंट जीएडी में इनको शॉर्ट लिस्ट किया गया है, ठीक है। तो किसके थ्रू इन्होंने अप्लाई किया था। अब इनको रिकमेंडेशन आई है subject to production of bonafide certificate, इनको बोनाफाइड सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना है, इनकी रिकमेंडेशन इसलिए विदहेल्ड है। इसी तरह से बाकी कैंडिडेट्स भी, ये ओपन मेरिट का था दोस्तों। इसी तरह से बाकी कैंडिडेट्स भी अपना नाम चेक कर सकते हैं दोस्तों। ये ओपन मेरिट इस तरह से आरबीआई की अलग अलग कैटेगरीज हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये देखिए। तो इस तरह से अगर हम बात करें तो ये टोटल 90 पेजेस हैं दोस्तों। 90 पेजेस में अलग अलग कैंडिडेट्स की अलग अलग कैटेगरीज में नाम है, ठीक है। अब यहाँ पे जो पॉइंट मेंशन किया गया है, this above selection list shall be subject to the outcome of writ outcome of writ petition, ठीक है। तो आ, उसके अलावा बोल रहा है कि हाँ भाई ठीक है, अगर कोई आपको लगता है कि लिस्ट में कुछ मतलब आपको लगता है आप रिट का जो है वो इसमें ऑप्शन रखा गया है। This is the provisional selection list figure, it shall not confer the right of the candidate for final selection. मतलब ये एक प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट में इसमें क्लियर नहीं होगा कि बच्चे की जो है वो फाइनल सिलेक्शन हो सकती है या नहीं, ठीक है। तो इस पर आप देखिए कैटेगरी वाइज जो है वो सभी कैंडिडेट्स के नाम हैं, उनका स्कोर है। तो यहाँ पे काफ़ी लंबी लिस्ट है ये, तो आप अपना नाम चेक कर सकते हैं अगर आपने अप्लाई किया था, आपने एग्ज़ाम दिया था, आपने इसमें फॉर्म भरा था, तो आप इसमें चेक कीजिए। बाकी आ, मैंने जैसे कि आपको ऑलरेडी कहा दोस्तों, आप ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और यहाँ पे जो है वो मैंने, अगर आप जम्मू कश्मीर पुलिस सब इंस्पेक्टर के लिए पढ़ रहे हैं, वीएलडब्ल्यू या किसी भी पोस्ट के लिए पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पे हमने बहुत सारे ऐसे लेक्चर्स अपलोड किए हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकते हैं। फ़िलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही है। मज़ीद जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो नेक्स्ट वीडियो में हम शेयर करेंगे। बाकी मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।